अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आप लोग सब कह रहे थे कि एक्सरसाइज करनी है तो आज का हमारा सारा लेक्चर एक्सरसाइज पे ही है। अच्छा जो मैंने क्वेश्चन स्टार्ट किया है, मैंने स्टार्ट किया है थ्री पॉइंट वन सिक्स से, उसके सी पार्ट से, ठीक है? मैं आप लोगों को यहाँ पे डिफ़ाइन करती जाऊँगी कि क्वेश्चन करना कैसे है और उसमें वो कह क्या रहा है, ठीक है? और मैंने सॉल्व करके रखे हुए मैं आप लोगों को साथ साथ दिखाती जाऊँगी, ठीक है? पहला आपका क्वेश्चन है थ्री पॉइंट वन सिक्स इसका आप अगर थर्ड पार्ट देखते हो a distribution consist of three components with frequencies forty five forty and sixty five अब पहली बात उसने ये कही कि जो आपके पास तीन कंपोनेंट दिए हुए उसकी फ्रिक्वेंसी दे दी अलग अलग फिर उसने कहा हैविंग फ्रॉम मीन्स मीन्स मतलब X bar two two point five and two find क्या करना है आपने? Show that the combined distribution अब आपने आगे इन्होंने इसका आंसर दिया हुआ है कंबाइंड डिस्ट्रीब्यूशन कितनी दी हुई टू पॉइंट वन थ्री ठीक है? अब क्वेश्चन में आपके पास जो आप शो दैट वाली बात है, उसने कहा कंबाइंड डिस्ट्रीब्यूशन मीन का कंबाइंड डिस्ट्रीब्यूशन है तो मतलब कि आपने कंबाइंड मीन निकालना है। आप लोगों को कंबाइंड मीन का फार्मूला मैंने पढ़ाया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग आपने क्या करना है, सिंपल अपना डाटा जो है वो अपने फार्मूले में पुट करके सॉल्व करना है, ठीक है। अब आप लोग ये देखो, ये सॉल्व करके जो रखा है मैंने, ये देखें यहाँ पर क्या हुआ, थ्री कंपोनेंट्स दिए हुए थे, फ्रिक्वेंसीज दी हुई थी N one N two N three, means दिए हुए थे X bar one, X bar two, X bar three. Combine mean का फार्मूला लगा, सारी वैल्यूज़ डाली। आपने इसे कैलकुलेट करके देखना है कि आंसर जो है आपके पास टू पॉइंट वन थ्री आता है कि नहीं, क्योंकि उसने कहा है शो दैट. शो दैट का मतलब होता है कि आपके पास ये प्रूव है कि आपका जो आंसर है वो टू पॉइंट वन थ्री आएगा, ठीक है। इसके बाद आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, सेवनटीन क्वेश्चन है, ठीक है। उसमें आपको big cities in ten interval of five, क्या लिखा है यहाँ पर, five minutes each was recorded as follow. अब आपके पास इन्होंने एक डाटा दिया हुआ है। अब एक क्या है आपके पास, एक कार है जो कि आपका ब्रिज क्रॉस कर रही है, ठीक है। उसने ब्रिज क्रॉस किया है पाँच मिनट में, उसका जो इंटरवल उन्होंने क्या दिया है, डिफरेंट इंटरवल दे दिए हैं, टेन इंटरवल्स दिए हैं, ठीक है, पाँच पाँच मिनट के एक ब्रिज क्रॉस करने के। उसमें इसने फाइंड करने के लिए क्या arithmetic mean, median and geometric mean. Median अभी हमने नहीं पढ़ा, तो हमने अर्थमेटिक मीन और ज्योमेट्रिक मीन पढ़ा है। तो ये आपके पास सिंपल अनग्रुप डाटा है, सिंपल फॉर्मूले लगा के आप इसे सॉल्व करोगे, ठीक है। ये देखो मैंने सॉल्व करके रखा है, मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखो सिंपल पहले आपके पास X bar equal to summation X over N है, उसके बाद ज्योमेट्रिक मीन का फॉर्मूला लगा हुआ है, ठीक है। ज्योमेट्रिक मीन निकालने का तरीका क्या होता है, जितनी ऑब्जर्वेशंस दी हुई हैं आप क्या करते हो, उन सब का लॉग लेते हो। लॉग लेने के बाद उनका जो सम आता है आप उसे एन से डिवाइड करते हो। एन से डिवाइड करने के बाद उसका आप एंटी लॉग ले लेते हो तो वो आपके पास ज्योमेट्रिक मीन का आंसर आ जाता है। इसके बाद क्वेश्चन आपके पास है 3.18, ठीक है। इसका बी पार्ट देखो, जो प्रूफ्स हैं वो मैं आप लोगों को खुद से करके नोट्स बना के आप लोगों को भेज दूंगी और वो मैं आपको समझा भी दूंगी, ठीक है। अभी फिर सिंपल क्वेश्चंस कर रहे हैं हम, ठीक है। अब आपके पास यहाँ पर देखो बी पार्ट में आपको दिया हुआ है टेन फैमिलीज़ का आपको क्या दिया इन्होंने, इनकम दे दी है, ठीक। ए बी सी डी जो है आपने इसको कंसीडर नहीं करना, जो इनकम्स आपको दी हुई हैं ये आपके पास एक्स की वैल्यूज़ हैं, ठीक है। आपने क्या करना है, सिंपल इनका मीन निकालना है, ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन निकालना है। उसके बाद आपके क्वेश्चन ने लास्ट में पूछा है which one of above three averages represent the above figure best. अब बताना है कि सबसे अच्छा इसमें से एवरेज कौन सा शो कर रहा है, जो आपके डाटा से क्लोजली वैल्यू होगी वो आपके पास बेस्ट एवरेज होगी, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है, नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है 3.19, ठीक है। 3.19 में आपके पास क्या अर्थमेटिक मीन निकालना है, ज्योमेट्रिक मीन निकालना है और हार्मोनिक मीन निकालना है। ये आपके पास सिंपल डाटा दिया, अनग्रुप डाटा है, कोई फ्रीक्वेंसी नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिंपल फार्मूला लगाना है, आपने इसको सॉल्व करना है। ये देखो मैंने पूरा प्रॉपर टेबल बनाया हुआ है, आपने सिर्फ इसको कैलकुलेट करके आंसर निकालना है। ये देखें ये आपका डाटा दिया हुआ था, ठीक है। आपने अगर ज्योमेट्रिक मीन निकालना है तो लॉग एक्स का पूरा एक कॉलम बनेगा। फिर आपने हार्मोनिक मीन निकालना है तो आपने वन आवर एक्स करना है। लॉग एक्स कैसे निकलेगा, लॉग सिक्सटी उसकी वैल्यू आगे लिखो, log eighty, log ninety, log ninety six, इस तरह आप सारी वैल्यूज़ निकालोगे। एंड में जो उसका सम आएगा उसको डिवाइडेड बाय एन करोगे। एन क्या है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, ठीक है। और फिर एंटी लॉग ले लोगे तो आपके पास ज्योमेट्रिक मीन का आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आपके पास है one over X. One over X का कॉलम कैसे निकलेगा, one divided by sixty, one divided by eighty, one divided by ninety, up to so on. ये जो कॉलम आएगा ये आपका हार्मोनिक मीन के लिए यूज़ होगा। और summation X simple X bar को एक्स को ऐड कर लो, उसको एन पे डिवाइड करो, एक्स बार आ जाएगा आपके पास, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 3.19। नेक्स्ट है आपके पास 3.20, यानी ट्वेंटियथ क्वेश्चन है। अब आपको ये समझ नहीं आ रही कि क्वेश्चन में आपसे मांग क्या रहा है, वो पूछ क्या रहा है। अब अपना क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन में आपको वो कहता है in a company having 80 employees, एक कंपनी में 80 एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है, जिसमें से 60 अर्न कर रहे हैं थ्री रुपीज़ पर आवर और जिसमें से ट्वेंटी हैं जो अर्न कर रहे हैं टू रुपीज़ पर आवर। अब इसने क्या कहा आपको, determine the mean earning per hour, simple mean निकालना है। अब इन्होंने देखो कैटेगराइज कर दिया कि टोटल बंदे कितने हैं, यानी एन है आपको वो बता दिया, वो कितने थे एटी। एटी में से आपके पास सिक्सटी जो थे वो थ्री पे काम कर रहे थे और ट्वेंटी जो थे वो टू रुपीज़ पे काम कर रहे थे। तो अब आपने सिंपल मीन निकालना है। ये आपके पास कौन सा आ गया, ये वेटेड मीन आ गया आपके पास, या कह लो कंबाइंड मीन आ गया आपके पास, ठीक। ये देखो ये डाटा लिखा हुआ है सारा, इसको सिर्फ आपने फॉर्मूले में ऐड करना है और इसे कैलकुलेट करना है, इसमें और कुछ नहीं निकालना। इसका बी पार्ट आपको दिया है कि बी पार्ट में वो आपको कह रहा है, यानी सेकंड जो इसमें दिया हुआ है वो कह रहा है कि do you consider this mean hourly wages to be typically. Typically मतलब क्या कह रहा है कि ये कोई आम में, यानी कि जो आपका डाटा दिया है उसके रेंज में है या कोई बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आ रही है, मीन इसका क्या आ रहा है, सिर्फ उसको डिस्क्राइब करना है येस नो में इतना सा। क्या आप इसे कंसीडर करते हैं कि ये टिपिकल है या नहीं करते हैं, ये टिपिकल ही है क्योंकि आपकी ये रेंज के बीच में आ रही है, थ्री और टू के दरमियान में आपका इसका आंसर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है, आगे आपके पास उन्होंने क्वेश्चन में क्या मांगा, वेटेड मीन मांगा हुआ है आपके सवाल में, वेट भी दिया हुआ है आपको, सारे आगे नंबर्स भी दिए हुए हैं। सिंपल आप इसको कैलकुलेट करोगे। ये देखो ये भी सॉल्व करके रखा है। अगर क्वेश्चन में अभी भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग मुझे इनबॉक्स कर सकते हो, ठीक है। ये देखो इस तरह से अपना टेबल बनाना है और कैलकुलेट करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास थ्री पॉइंट टू वन। ये देखो क्वेश्चन आपका काफ़ी जंबल होकर लिखा हुआ है, जो आपको नहीं समझ आ रहा होगा ये क्या किया है क्या नहीं किया हुआ, ठीक है। आप कह रहे हो कि तीन कॉलम दिए हुए हैं उन्होंने, कॉलम वन कहा है, कॉलम टू कहा है, ये क्या करना है क्या नहीं। देखो सबसे पहले उसने कहा है आपको find the simple average of price in column two, simple average of price in column two. Column two की बात की है, कॉलम टू में सिंपल प्राइजेस दिए उसकी एवरेज निकालनी, मतलब मीन निकालना है सिर्फ प्राइस वाली वैल्यू का, सिर्फ प्राइस वाले कॉलम का आपने मीन निकालना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। सेकंड पार्ट में वो कहता है the weighted average using the quantities in column three as weight and explain the difference between the two results. देखो सेकंड वाला उसने कहा कि जो क्वांटिटीज दी वो एज वेट यूज़ करनी है, पहले जो प्राइजेज होगी वो एक्स हो गई, जो क्वांटिटीज होगी वो डब्ल्यू हो गई, यानी कि अब आपने पहले आपने क्या करना है, सिंपल एक्स वाले का मीन निकालना है, then आपने इसमें वेटेड मीन निकालना है, ठीक है। ये मैंने कैलकुलेट करके रखा है, आप देखो कैलकुलेट नहीं बल्कि टेबल बना के रखा हुआ था, ठीक। यहाँ पे देखो प्राइस का जो टोटल आएगा उसे आप एन से डिवाइड करोगे तो आपके पास एक्स बार आ जाएगा, पहला फॉर्मूला हो गया। नेक्स्ट पे इसने कहा आपने क्या निकालना है, वेटेड निकालना है। वेटेड के लिए आप क्या करोगे, इन दोनों कॉलम को आपस में मल्टीप्लाई करोगे, जो उसका सम आएगा फिर वो आपके पास क्या आएगा, वो आपके पास क्वांटिटी आ जाएगी, सॉरी वो आपके पास वेटेड आ जाएगा, ठीक है। ये फॉर्मूले लिखे हुए हैं, ठीक।
नेक्स्ट आपके पास जो क्वेश्चन है, आप अपना जो है वो बुक पे देखो, इस क्वेश्चन में क्या क्या आ रहा है आपको। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यकीनन नहीं समझ आया होगा कि इसको करना क्या है, कैसे करना है। The following are the monthly salaries in rupees of thirty employees. अब देखो आपको थर्टी एम्प्लॉयज़ की सैलरीज भेजी हुई है, ठीक है, सैलरी बताई हुई है, ठीक। उसके बाद उसने कहा the firm gave bonus of rupees. अब जो फर्म है वो आपको बोनस रुपीज़ देता है, वो किस तरह ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five, ठीक है, रिस्पेक्टिवली सैलरी अच्छा individual in the respective salary groups. अब सैलरी ग्रुप बताए इन्होंने, लाइक हम क्लास इंटरवल बना, बनाते हैं तो उसी तरह इन्होंने यहाँ पर सैलरी के ग्रुप बना लिए। उसने कहा exceeding sixty but not exceeding seventy five, यानी कि आपके पास उसने सिक्सटी से लेकर सेवेंटी फाइव का एक ग्रुप आया, सेवेंटी फाइव से लेकर नाइन्टी तक एक ग्रुप आया। उसने आगे लिखा and so on up to exceeding one thirty five but not exceeding one one fifty. अब आप देखो इसमें इंटरवल कितना दिया हुआ है, फिफ्टीन का इंटरवल दिया हुआ है। आपने ऐसे अपनी क्लासेस कंप्लीट करनी है, फिफ्टीन फिफ्टीन का गैप देके आपने इसमें इसको कंप्लीट करना है। किस तरह से कंप्लीट करना है, पहली आपकी क्लास बनी सिक्सटी से लेकर सेवेंटी फाइव, ये एक पहली क्लास आ गई, ठीक है। अब आपके क्वेश्चन में उन्होंने कहा है find the average of bonus paid per employee. अब इन्होंने कहा है कि बोनस फाइंड करना है। सबसे ऊपर जो आपके ऊपर लाइन में लिखा है the firm gave bonus, bonus मतलब ये जो आपको दिया हुआ ना टेन फिफ्टीन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव, ये आपके पास एक्स आ गए, इनका मीन निकालना है, ये एक्स हैं और जो ऊपर वाली वैल्यूज़ हैं जिसको आप कैलकुलेट करके लिखोगे वो आपके पास फ्रिक्वेंसीज होंगी। किस तरह से, ये देखो टेबल मैंने बनाया हुआ है, यहाँ पर आपके पास सिक्सटी से सेवेंटी फाइव एक, सेवेंटी फाइव से नाइन्टी, नाइन्टी से one zero five, one zero five से वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी से one thirty five, one thirty five से वन फिफ्टी, ठीक है। जो बोनस दिए थे वो एक्स था। क्यों एक्स था? क्योंकि उसने आपके क्वेश्चन में कहा है आपने जो एवरेज फाइंड करनी है वो बोनस पे फाइंड करनी है, जिसकी एवरेज निकालनी होती वही हमारे पास एक्स होता है। उसके बाद देखो आगे इन्होंने एफ निकाला कैसे। एफ निकालने का तरीका सबसे पहले इन्होंने कहा सिक्सटी से लेकर सेवेंटी फाइव, क्लास इंटरवल में हम देखते थे कि कौन कौन सी वैल्यूज़ आ रही हैं। अब सिक्सटी से लेकर सेवेंटी फाइव जो पर आपको थर्टी ऑब्जर्वेशंस दी हैं उसमें से देखो फर्स्ट लाइन में आपके पास पहला डिजिट है सिक्सटी टू, यानी जो पहली रो में आपकी इस रेंज में आ रहा है वो सिक्सटी टू है। उसके बाद इसी डेटा में देखो आपके पास सेकंड लाइन में फोर्थ वैल्यू है सिक्सटी थ्री, फिर उसके बाद है आपके पास सिक्सटी नाइन जो कि आपके पास कौन सी रो में है उसी सिक्सटी। अब आप देखें यहाँ पर आपके पास जो फ्रिक्वेंसी आई है फर्स्ट वाले की वो थ्री आई है। देन आप देखो आपकी जो वैल्यू है वो सेवेंटी फाइव से नाइन्टी तक, आपके डाटा में सेवेंटी फाइव से नाइन्टी तक की कितनी वैल्यूज़ हैं। अब यहाँ से देखो एक आपके पास सेवेंटी सेवन है, एक एटी है, एक एटी फाइव है और एक एटी एट है।
इसकी फ्रिक्वेंसी आ गई आपके पास फोर। अब नेक्स्ट आपके पास है नाइन्टी से लेकर वन ज़ीरो फाइव तक। इसमें आपने देखना है डाटा की कितनी वैल्यूज आ रही हैं। यहाँ से फ्रिक्वेंसी देन आपके पास देखो, आपके पास नेक्स्ट आ गया 90 से लेकर 105, इसकी कितने, इसकी जो बीच में कितनी वैल्यूज़ हैं जो आपकी डाटा में आ रही हैं, वहाँ से देखो इसकी फ्रिक्वेंसी लिखो। इसी तरह आपने सारी क्लासेस की फ्रिक्वेंसी निकालनी है, देन उसे एक्स के साथ मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करने के बाद सिंपल मीन निकालना है आपने, ठीक है। Find the average bonus paid per employee, तो वो आपके पास जो एवरेज आएगी वो इसका आंसर है, यानी सिंपल मीन निकालना है, ठीक है। ये आपके क्वेश्चन हो गए थ्री पॉइंट टू टू तक हो गए हैं। अब आप लोग ये करके मुझे भेजो और मैं चेक करके बताती हूँ कि कितना सही किया है कितना नहीं, ठीक है।